हेलो दोस्तों, ये कुंद का पौधा है। देखिए क्या फूल खिले हैं और इससे बहुत ही भीनी भीनी खुशबू आ रहे हैं। तो दोस्तों चलिए आज हम आपको कुंद पौधा के बारे में कुछ शेयरिंग करते हैं। मैं सिलीगुड़ी से आप सबको मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू किया जाए। पिछले साल हमने मदर प्लांट से कुंद के कुछ टहनियाँ काट के कटिंग्स बनाए थे और उनको हमने मिट्टी पर लगा दिए तो पौधा बन गए हैं। आप इस पौधा के लिए वही गार्डन सॉइल लीजिए और उसे उस पर थोड़ी सी गोबर खाद, थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट, थोड़ी सी किचन कंपोस्ट, थोड़ी सी लीफ कंपोस्ट मिलाइए। और मैं हमेशा ईंट के टुकड़े, थोड़ी सी चारकोल क्रश और लीफ कंपोस्ट ज़रूर मिलाती हूँ। मैं सॉइल पर हमेशा ज़्यादा ध्यान देती हूँ। रोज़ जो सब्जी के छिलके, फलों के छिलके और अंडे के छिलके जो निकलते हैं, मैं हमेशा उनको डिकम्पोज करती हूँ। गड्ढा खोद के ग्राउंड पे डिकम्पोज करती हूँ। साल भर वहाँ से बहुत अच्छी खाद मुझे मिल जाते हैं। तो दोस्तों आप भी ऐसे सॉइल बनाइए और पौधों को लगा डालिए। दोस्तों ये देखिए, ये है मदर प्लांट जो हमने खरीदे थे चार साल पहले नर्सरी से। मुझे याद नहीं कितने रुपए में हमने खरीदे थे। इस पौधा को पानी आप रोज दीजिए, कोई रूट रॉटिंग इशू नहीं है। फूल खिलना खत्म हो जाए तो टहनियाँ काट सकते हैं। हम दो तीन दिन बाद काटेंगे और उनको फिर से मिट्टी पे लगा देंगे। दोनों पौधों को हमने सारा दिन की धूप पे रखे हैं। पौधा पर रूटीन नीम तेल छिड़किए। हो सके तो महीने में एक बार, टाइम अगर नहीं हो तो दो महीने में एक बार जरूर छिड़किए। आप भी कुंद के पौधा अपने बागीचे पे लगाइए, कोई मेहनत नहीं है। कहीं अगर स्टेम मिल जाए तो लेके आइए और मिट्टी पे लगा दीजिए। एक साल में फूल खिल जाएंगे, पेस्ट अटैक नहीं होता है। अच्छा पौधा है, फुल जैस्मिन जैसा सिमिलर है, है ना। अब देखिए यह है चांदनी का पौधा जो मेरे ग्राउंड पे 20-22 साल से है, बहुत ही पुराना पौधा है। दोस्तों फूलों को देखिए, पत्ते कम फूल ज्यादा। बारिश शुरू हो जाए तो सफेद कारपेट जैसा होता है। वैसे तो गमले से ज्यादा ग्राउंड पे फूल होता है। जब किसी पौधा की ग्रोइंग टाइम होता है तो उसे कोई भी एक्सटर्नल सपोर्ट की जरूरत नहीं होता। सीजन के हिसाब से ढेरों फूल अपने आप ही खिल जाते हैं। इस पौधा पर हमने सिर्फ एक काम किए थे, वो है सर्दियों के टाइम सारे टहनियों को हमने काट दिए थे।
यकीन मानिए इस पौधा पर हम कुछ भी खाद नहीं दिए कभी भी, बस साल में एक बार नीम तेल छिड़क देते हैं। यहाँ सारा दिन का धूप मिल जाते हैं। पेस्ट अटैक हमने कभी भी नहीं देखे। पानी देना नहीं पड़ता क्योंकि ये ग्राउंड पे लगा हुआ है और हमारे शहर बहुत बारिश होता है, नॉर्थ ईस्ट मैक्सिमम बारिश होता है। बहुत तापमान होने से माँ पानी दे देती है। माँ रोज पूजा के लिए फूल लेती है, कभी-कभी नेबर्स भी। तो दोस्तों आज हमने दो आसान चलने वाले पौधा दिखा दिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड एक और नए अच्छे टॉपिक के साथ। तो वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड। Bye bye.